हेलो एवरीवन, आज मैं नई रेसिपी के साथ आई हूँ और मेरी रेसिपी का नाम है मटर मशरूम मिक्स पास्ता। तो आप भी ट्राई कीजिए और बताइए कि कैसी लगी। आप ये देखिए, ये कैसा लगा आपको। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको बॉईल करके, पानी में बॉईल करके पास्ता को, और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है, थोड़ा नमक डाल के उबाल के इसको मैंने छान लिया है। अब देखिए मेरे ये पास्ता एक एक अलग अलग दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये कढ़ाई ली है और कढ़ाई में मैंने ये लहसुन और अदरक के छोटे छोटे पीसेस काट के मैंने इसको डाल, इसको फ्राई किया है। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना। अब मैं इसके बाद प्याज डालूंगी बारीक काट के। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये प्याज के टुकड़े डाल के थोड़ा ये भून लिए हैं और इसको बहुत ज़्यादा हमें ब्राउन नहीं करना। देखिए मेरी प्याज रेडी हो चुकी है। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा हल्दी पाउडर और थोड़ा लाल मिर्ची पाउडर, और फिर उसके बाद मैं टमाटर का पेस्ट इसमें ऐड करूंगी। देखिए इसमें टमाटर का स्वाद बहुत अच्छा आएगा। और मैंने ये टमाटर की ग्रेवी सी बनाई है और इसमें मैं डालूंगी शिमला मिर्च चौकोर पीसेस में कटा हुआ और मशरूम छोटे छोटे पीसेस में कटा हुआ और हरी मटर। और आप जो सब्ज़ी इसमें डालना चाहें आप डाल सकते हैं, जो आपकी चॉइस में हो, जो आपको पसंद हो वो सब्ज़ी आप अगर इसमें डालना चाहें तो डाल सकते हैं, तो वो वो आपकी चॉइस के ऊपर है। तो मैं अब इसमें सब्जियां डालूंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये सब्ज़ी थोड़ी सी मैं इसको दो मिनट इसको ढक के रखूँगी, थोड़ा सा नमक डालकर। देखिए फ्रेंड्स, मेरी इडली देखिए कितनी बढ़िया लग रही है और कितनी सॉफ्ट है और ये रेडी हो गई है। अब मेरा पास्ता भी बस फाइव मिनट्स में रेडी हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, सारी सब्जियां हो चुकी हैं। हमें बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, कैप्सिकम को क्रंची रखना है और है ना, अब इसमें हम पास्ता डालेंगे। ये देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स, मैं थोड़ा सा इसमें टोमेटो केचप ऐड करूँगी, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। हमने नमक सब्जियों में भी डाला था और पास्ता जब हमने बॉईल किया था उसमें भी ऐड किया था। तो नमक को बहुत ध्यान से डालिएगा, एक्स्ट्रा नहीं हो जाए। सॉस भी डालनी है, उसमें भी थोड़ा नमक होता है। मेरा मतलब है टोमेटो केचप भी डालनी है और उसमें भी थोड़ा नमक होता है। तो आप नमक को अपने टेस्ट अनुसार डालिएगा। और अब मैं इसमें डालूँगी ऑरिगेनो। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ऑरिगेनो डालने जा रही हूँ। इसमें फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा ही विनेगर डालूँगी, हाफ़ स्पून। और अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ। और अब मैं इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऊपर से डालूँगी। ये अब थोड़ा बन चुका है। अब मैं इसके लिए गैस को ऑफ करके दो मिनट ढक के रखूँगी और हमारा पास्ता रेडी होगा।